नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल जरदारी भुट्टो की PM Narendra Modi के खिलाफ अभद्र टिप्पणी के बाद बीजेपी में भारी गुस्सा है। बीजेपी कार्यकर्ता पाकिस्तानी दूतावास के पास तीन मूर्ति मार्ग पर पाकिस्तान के खिलाफ भारी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। वे पाकिस्तान हाय हाय के नारे भी लगा रहे थे। वहीं दिल्ली पुलिस ने बीजेपी कार्यकर्ताओं को पाक दूतावास की ओर मार्च करने से रोकने के लिए बैरिकेड्स लगा दिए। हालांकि बेकाबू कार्यकर्ताओं ने बैरिकेड्स की पहली रेखा तोड़ दी, वहीं अब अंतिम रेखा पार करने की कोशिश की गई। फिलहाल पुलिस ने बीजेपी के कई कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया है। उन्हें रोकने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया। दिल्ली के मॉडल बस्ती स्थित प्राइमरी स्कूल से एक टीचर गुस्से में इतनी हैवान बन गई कि एक बच्ची को पहली मंजिल से नीचे फेंक दिया। छात्रा को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया। जानकारी के मुताबिक एम सी डी स्कूल की दो महिला टीचर्स ने आपसी झगड़े में पांचवीं क्लास की बच्ची को पहले पेपर कटर से मारा, फिर पहली मंजिल से फेंक दिया। घटना में बच्चे के सिर में चोट आई है, जिसका इलाज अस्पताल में चल रहा है। डी बी जी रोड थाना पुलिस को जब मामले की जानकारी मिली तो टीम मौके पर पहुंची है, जांच शुरू की है। सारण में जली चिताओं की आग अभी ठंडी भी नहीं पड़ी थी कि बिहार के दो और जिलों में जहरीली शराब से हुई मौत के बाद अर्थियां सजने लगी हैं। जी हां, बिहार के अब तीन जिलों में जहरीली शराब से मौत का तांडव शुरू हो गया है। सारण में जहरीली शराब से बीते तीन दिन से लोग मर रहे हैं, जहां जहरीली शराब से मौत का आंकड़ा साठ पहुंच चुका है। इधर शुक्रवार को बिहार के दो और जिलों से कथित तौर पर जहरीली शराब से मौत के मामले सामने आए। छपरा के पड़ोसी जिले सिवान के साथ साथ बेगूसराय से भी शुक्रवार को जहरीली शराब से मौत के मामले सामने आए। मिली जानकारी के मुताबिक सिवान के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के गांव में जहरीली शराब से पांच लोगों की मौत हो गई। वहीं बेगूसराय के तेघड़ा में एक व्यक्ति की मौत हुई है। तेघड़ा में एक अन्य की हालत गंभीर बताई जा रही है। यानी कि बिहार में जहरीली शराब से मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। उधर लगातार सियासी बवाल भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। रुड़की की सिविल लाइन कोतवाली पुलिस ने एस एस पी निर्देश पर देर रात मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस ने छापेमारी की, जिसमें जुआ खेलते हुए सत्ताईस लोगों को मौके से गिरफ्तार किया गया। मौके से बारह लाख रुपए भी बरामद हुए हैं और फोर व्हीलर गाड़ी को भी हिरासत में लिया गया है। आपको बता दें कि हरिद्वार एस पी को मिले इनपुट पर सिविल लाइन कोतवाली पुलिस ने देर रात एक होटल में छापेमारी की, जिसमें सत्ताईस लोगों को मौके से जुआ खेलते पकड़ा गया। वहीं इनके पास से साढ़े बारह लाख रुपए कैश बरामद हुआ है। वहीं एस पी देहात स्वप्न किशोर सिंह ने कहा कि आरोपियों के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। वहीं उन्होंने बताया कि होटल स्वामी के बारे में भी जानकारी जुटाई जा रही है। पकड़े गए सभी आरोपी रुड़की सहित अलग अलग शहरों के बताए जा रहे हैं।
और उनके द्वारा दिए गए निर्देश पर सी ओ रुड़की के नेतृत्व में कल देर रात्रि होटल ऑल सीजन में छापेमारी की कार्रवाई की गई और वहां मौके से जुआ खेलते सत्ताईस लोगों को गिरफ्तार किया गया है और फड़ पर बरामद लगभग साढ़े बारह लाख रुपए बरामद किए गए हैं। इस संबंध में जो लोग भी संलिप्त पाए गए हैं उनके विरुद्ध और जो लोग भी संलिप्त पाए जाएंगे उनके विरुद्ध अग्रिम विधिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अंतर्गत धारा तीन बटे चार गैम्बलिंग एक्ट के अभियोग पंजीकृत किया गया है और अभियुक्तों का चालान माननीय न्यायालय।
उत्तरकाशी के रामलीला मैदान में आगामी चौदह जनवरी मकर संक्रांति से शुरू होने वाले पौराणिक माघ मेले की तैयारियों को जिला पंचायत सभागार में एक बैठक आयोजित की गई। बैठक में जनपद के तमाम अधिकारी, जनप्रतिनिधि और गणमान्य व्यक्ति मौजूद रहे। सभी ने माघ मेले की तैयारियों को लेकर अपने अपने सुझाव बैठक में रखे हैं। पूर्व में जिला पंचायत ही पौराणिक माघ मेले का आयोजन करवाती थी, लेकिन इस बार पौराणिक माघ मेले का आयोजन संयुक्त रूप से जिला पंचायत और नगर पालिका बड़ा करवाएगी। पिछले दो साल कोरोना महामारी के कारण उत्तरकाशी का पौराणिक माघ मेला नहीं हो पाया था। जिला पंचायत अध्यक्ष का कहना है कि इस बार पौराणिक माघ मेला चौदह जनवरी से प्रारंभ होगा और मेले को भव्य रूप दिया जाएगा। पौराणिक माघ मेले का उद्घाटन उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के कर कमलों से होगा। नगर पालिका अध्यक्ष का कहना है कि समय पहली बार जिला पंचायत और नगर पालिका संयुक्त रूप से पौराणिक माघ मेले का सफल आयोजन करवाने की पूरी तैयारी में है।
क्या कहना है, दो वर्ष के बाद इस बार माघ मेले की शुरुआत कर रहे जिला पंचायत, क्या क्या तैयारी लेके?
जिला पंचायत उत्तरकाशी विगत कई वर्षों से इस माघ मेले का जो हमारा बाड़ाहाट के थोलू के नाम से जाना जाता है, उसका जो संचालन है वो जिला पंचायत के द्वारा होता है। और ये हमारे लिए जब कोविड काल जब आया है तो उसके बाद से दो वर्ष बाद आज मेला हो रहा है। और जनपद वासियों को इस मेले से बड़ी उम्मीद है। मेले का स्वरूप सांस्कृतिक, आध्यात्मिक और पौराणिक तौर पर जो हमारे रीति रिवाज है उनको लेकर है। साथ में मेले में हम ये प्रयास कर रहे हैं कि मेले को स्वरोजगार के रूप में भी देखा जाए, कि एक रोजगार मेले के रूप में भी इसको लगाया जाएगा। और मेले की जो पौराणिक चीज़ें हैं उनको, उन धरोहर उन धरोहरों को हम मंच के माध्यम से दिखाने का काम करेंगे। और उसमें हम उत्तराखंड के यशस्वी मुख्यमंत्री जी का हम जिला पंचायत परिवार और अपने क्षेत्रीय विधायक और तमाम जो जागरूक जनप्रतिनिधि हैं उन सबको लेकर माननीय मुख्यमंत्री जी को इसका न्योता भी देंगे। और
टिहरी अंतर्गत पट्टी गोनगढ़ विकासखंड भिलांगा के ग्राम पनोडा में बारह सालों के अंतराल में लगने वाले नौ दिवसीय मां दुधियाड़ी देवी मेले का आज समापन हुआ। हजारों लोगों ने देवडोली के दर्शन किए। समापन दिवस पर प्रतापनगर क्षेत्र के विधायक विक्रम सिंह नेगी और गंगोत्री क्षेत्र से पूर्व विधायक विजयपाल संजवाण बतौर मुख्य अतिथि मौजूद रहे। इस दौरान पूर्व विधायक विजयपाल संजवाण ने मेला समिति का आभार व्यक्त कर मां भगवती से क्षेत्र की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड को पर्यटन और तीर्थाटन की दृष्टि से आगे ले जाने के लिए हमारी लोक संस्कृति के संवर्धन हेतु इस तरह के मेलों का संरक्षण आवश्यक है। विधायक प्रतापनगर विक्रम नेगी ने अपने संबोधन में अंकिता भंडारी हत्याकांड का जिक्र कर कहा कि मां भगवती अंकिता भंडारी के साथ इंसाफ करे, उनके हत्यारों को जल्द से जल्द कड़ी सजा मिले। इस मौके पर टिहरी कांग्रेस अध्यक्ष राकेश राणा, भिलांगना के पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष विजय गुणसोला, भरत सिंह नेगी, पूरब सिंह पवार, प्यार सिंह बिष्ट, सिबेंद्र रतूड़ी, मस्त सिंह नेगी, कमल पवार और वहीं उत्तरकाशी कांग्रेस से शीशपाल पोखरियाल, विजेंद्र नौटियाल, राय सिंह रावत, द्वारिका प्रसाद तमाम लोग मौजूद रहे। पौड़ी जिले में भी उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की जीत की याद में भारतीय सेना के पराक्रम को याद करते हुए हर साल सोलह दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। विजय दिवस के अवसर पर पौड़ी शहर के एजेंसी चौक स्थित शहीद स्मारक पर स्वास्थ्य एवं शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत, विधायक राजकुमार पौड़ी ने वीर शहीदों को याद करते हुए पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। जिला प्रशासन की ओर से आयोजित कार्यक्रम में पूर्व सैनिकों ने बताया कि सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान के करीब करीब नौ हजार से ज्यादा सैनिक भारतीय सेना के आगे किस प्रकार से आत्मसमर्पण कर चुके थे, ये सभी को पता है। इस मौके पर जिला पंचायत अध्यक्ष शांति देवी, भाजपा जिला अध्यक्ष सुषमा रावत, पालिका अध्यक्ष यशपाल बेगम और सी ओ सदर प्रेमलाल टंटा, कोतवाल गोविंद कुमार समेत बड़ी संख्या में पूर्व सैनिक भी मौजूद रहे।
माननीय धन सिंह जी का समस्त पूर्व सैनिक पौड़ी की तरफ से बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं और उनका स्वागत करता हूं कि वह हमारे इस कार्यक्रम में आए हैं और हमें उनसे एक अच्छी जोश और एक उत्तेजना मिली है कि वो इस कार्यक्रम में यहाँ पर मौजूद हुए हैं और हमारे विधायक जी भी इस कार्यक्रम में आए हैं और जो भी मुख्य अतिथिगण थे उनका हम अपने पूर्व सैनिक, समस्त पूर्व सैनिक अपने पूर्ण दिल से उनका हार्दिक अभिनंदन करते हैं और उनका बहुत स्वागत करते हैं कि वो सैनिकों के उसमें भी अपना हिस्सा लेते हैं। जिस प्रकार के हमारे माननीय जी मोदी जी आज अपना दिवाली दशहरा बॉर्डर पर मनाते, सैनिकों के साथ मनाते हैं और इसी प्रकार से इस प्रकार के नेता अगर हमारा सहयोग बढ़ाते रहे तो हमें बहुत ही खुशी होगी।
आज हम सभी लोग यहाँ पर शहीद स्मारक पर उन शहीदों को नमन करने के लिए एकत्रित हुए हैं और सबने जो उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई पाकिस्तान के साथ हुई थी, उन शहीदों को जो है यहाँ पर श्रद्धांजलि और श्रद्धा सुमन अर्पित किए हैं और ये बहुत अच्छा कार्यक्रम है। इस तरह हम उनके प्रति जो है उन, उनके और उनके परिवारों के प्रति अपनी संवेदना प्रकट कर सकते हैं।
देखिए, आज पूरे भारतवर्ष में ठीक विजय दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं और आज शहीद स्थल पे हम यहाँ पे सारे जितने भी युद्ध में शहीद हुए उन लोगों को यहाँ पे श्रद्धांजलि अर्पित की गई है और सभी ऐसे सैनिक परिवारों को भी आज सम्मानित किया जा रहा है पूरे प्रदेश में, जिन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान भारत के लिए दिया है। और मैं उन सभी।
पंच बद्रियों में से एक भगवान आदि बद्री धाम के कपाट आज शाम सात बजकर तीस मिनट पर बंद कर दिए जाएंगे। कपाट बंद होने से पहले की प्रक्रिया हुई और वर्ष भर में पौष माह में एक महीने के लिए आदि बद्री धाम के कपाट बंद रहते हैं। ठीक एक महीने बाद मकर संक्रांति को भक्तों के दर्शन के लिए आदि बद्री धाम के कपाट खोल दिए जाएंगे। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में भारत की शानदार विजय पर जिले में अमर शहीद सैनिकों को पुष्प चक्र अर्पित करते हुए श्रद्धांजलि दी गई। पुलिस और एन सी सी के जवानों ने अमर शहीदों को गार्ड ऑफ ऑनर देकर सलामी दी। विजय दिवस पर जिला पंचायत में आयोजित समारोह में अपर जिलाधिकारी डॉक्टर अभिषेक त्रिपाठी, जिला स्तरीय अधिकारियों, गणमान्य नागरिकों एवं पूर्व सैनिकों ने अमर शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए उनके बलिदान को नमन किया और वीरांगनाओं को सम्मानित करते हुए देशवासियों को विजय दिवस की हार्दिक बधाई दी। इस दौरान जी जी आई सी गोपेश्वर कन्या विद्यालय नेगवाड़ तथा एन सी सी कैडेट्स ने देशभक्ति पर आधारित सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए। वहीं अपर जिलाधिकारी ने कहा कि देश की आन बान शान की रक्षा के लिए समर्पित सेना के जवानों और शहीदों पर राष्ट्र के प्रत्येक नागरिकों को गर्व है। आज का दिन हमें शहीदों के अदम्य साहस और बलिदान को स्मरण करते हुए देश सेवा के लिए प्रेरित करता है। उन्होंने सभी को अपने दायित्वों का निर्वहन करते हुए देश हित में अपना अहम योगदान देने के लिए सभी को प्रोत्साहित किया। इस दौरान उन्होंने शहीद सैनिकों की वीरांगनाओं, परिजनों एवं पूर्व सैनिकों को सम्मानित भी किया।
जैसा कि आप सभी लोग अवगत हैं कि विजय दिवस सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में जो भारतीय सेना ने बांग्लादेश की स्थापना की थी उसमें योगदान दिया था, उसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो आज जनपद के सभी सैनिकों जिन्होंने अपनी बलिदान दिया और उनके परिजनों उनको सम्मानित किया गया और उनको जो है याद किया गया कि उनके बलिदान के कारण ही हम आज उस इस दिवस को मना रहे हैं। और अन्य शहीदों को भी हमने नमन किया जिन्होंने अपने देश के लिए अपना प्राण को न्यौछावर कर दिया।
उन्नीस सौ इकहत्तर में भारतीय सेना द्वारा पाकिस्तान पर एक उदाहरणीय विजय, जिस में पाकिस्तानी सेना के जनरल साहब सहित तिरानवे हजार सैनिकों ने आत्मसमर्पण किया था और उसमें हमारे देश के तीन हजार आठ सौ तैंतालीस जवान शहीद हुए थे, जिसमें हमारे जिले के उनचास उनपचास जवान शहीद हुए थे और हमारे जिले के एक।
सितारगंज हल्द्वानी से पहुंचे एक्सपर्ट की टीम ने बाराकोली रेंज में वन विभाग के कर्मचारियों को सांपों को पकड़ने का हुनर सिखाया। उन्होंने बताया कि घरों में सांप दिखाई देने पर डरे नहीं, बल्कि वन विभाग को सूचित करें। सांपों से सुरक्षित रहने के लिए घरों में फिनाइल का छिड़काव करें। के साथ ही साफ सफाई पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। अधीनस्थ कर्मियों के साथ सांप पकड़ने के अनुभव साझा किए। कहा कि सांप आबादी के आसपास प्राकृतिक वास में अधिक विचरण करते हैं। घर में अगर सांप दिखाई दे तो तत्काल इसकी सूचना विभाग को दी जाए। विभाग सांप को रेस्क्यू करेगा। कार्यशाला में हल्द्वानी जू से पहुंचे सर्व विशेषज्ञ यशपाल सिंह, भीम सिंह, ललित मोहन पालीवाल, आशुतोष सती ने वन कर्मचारियों को सांप पकड़ने का प्रशिक्षण दिया।
इंटरनेशनल जू से आए हैं हल्द्वानी से कर्मचारी ये लोग, जो सांप के बारे में जो हमें अवेयरनेस नहीं है वो बता रहे हैं और सांप को कैसे पकड़ा जाता है और कैसे सुरक्षित उसके हैबिटेट में छोड़ा जाता है ये हमें बता रहे हैं। और सांपों के बारे में भी कौन जहरीले सांप हैं और कौन जो बगैर जहर के ही हैं उसके बारे में भी, सांप की प्रजाति के बारे में हमारे स्टाफ को आज प्रशिक्षण दिया जा रहा और जिसमें अन्य ग्रामवासियों को भी हमने बुलाया।
और अब खबर गाजीपुर से, जहां मनिहारी ब्लॉक के पूर्व ब्लॉक प्रमुख योगेंद्र सिंह के साथ ब्लॉक में सभा के दौरान ग्राम प्रधान और ब्लॉक प्रमुख से जमकर मारपिटाई हुई, जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि ग्राम प्रधानों ने जमकर पूर्व ब्लॉक प्रमुख का विरोध किया। ग्राम प्रधान अध्यक्ष अंशु ने बताया कि पूर्व ब्लॉक प्रमुख ने अपना मनिहारी ब्लॉक पर धाक जमा रखी है और अपनी दबंगई से ग्राम प्रधानों को आए दिन गाली गलौज करते हैं। यहां तक कि वीडियो खंड विकास अधिकारी भी इसके इशारों पर नाचते हैं। इस लोगों के एक ग्राम प्रधान को ब्लॉक प्रमुख से मारपिटाई करते हुए देखा गया, जिसके बाद वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। पीलीभीत में प्रधानमंत्री आवास योजना को भ्रष्टाचार की दीमक लगती नजर आ रही है। जिस तरह से नगर निकाय चुनाव नजदीक आ रहा है, उसी तरह शिकायतों का सिलसिला भी तेजी के साथ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ के स्थानीय निवासियों में काफी आक्रोश है। लोगों का कहना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ पाने के लिए रिश्वत भी दी, पर उसके बावजूद भी तीन साल बीत जाने के बाद उनको आवास योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से वो लगातार परेशान है और उनका आक्रोश बढ़ता जा रहा है।
पाँच हजार रुपए लिए थे उसने और वो कहा कहा कि आ जाएगा आ जाएगा, जब कहो।
किसने लिए पाँच हजार रुपये?
अजीम बेग मेंबर ने।
मेंबर ने।
हम्म।
कितना समय हो गया पैसा लिया हुआ?
ढाई साल से ज़्यादा हो गए।
ढाई साल से ज़्यादा हो गया, आवास नहीं मिला।
नहीं मिला।
काय में रहते हो?
जे जेठानी के मकान में रहते हैं।
कच्चे मकान में रहते हो, आवास नहीं मिला अब तक।
हाँ। नहीं मिला।
तो आपने कहीं शिकायत की थी इसको लेकर? आप जिस तरीके से
कहीं नहीं शिकायत शिकायत कहीं नहीं की हमने।
क्यों नहीं की शिकायत आपने? आपको शिकायत करनी चाहिए थी।
अरे वो कह देते थे कि आ जाएगा, अभी आ जाएगा जल्दी, दो महीने में आ जाएगा, तीन महीने में आ जाएगा, तो हमने नहीं की शिकायत।
अब नगर निकाय का चुनाव बेहद नज़दीक है, चुनाव का समय आ गया, तो अब जो है शिकायतों का सिलसिला शुरू हुआ। ऐसा क्या वजह कि पिछले सूरजमुखी जी, जिस तरीके से आप कच्चे मकान में रहते हो, आपने शिकायत की लगातार, लेकिन उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं, क्या मामला क्या है?
सूरजमुखी।
क्या आवास को लेकर क्या दिक्कत आ रही है?
आवास इनने कही थी कि आएगा आएगा, इसी सहारे में हम रहे, हमने पैसे दिए, आया ही नहीं हमारा मकान।
कितना समय हो गया? लगभग तीन साल हो गए, आवास नहीं मिला।
तीन साल हो गई ना।
कितना, क्या कुछ पैसों की डिमांड की गई थी?
हाँ, पा, पाँच हजार रुपया दिया था हमने,
कितना पैसा लिया? पाँच हजार दिया, लेकिन आवास नहीं मिला।
नहीं मिला।
तो सिर्फ आप ही का ही ऐसा मामला है या पूरे जहानाबाद नगर पंचायत की बात की जाए तो पूरे जहानाबाद नगर पंचायत का यही हाल है या आपके वार्ड का मामला है खाली?
नहीं, हमारा बाट का मामला हमारे पड़ोस में है एक देवरानी, उसका भी नहीं आया है, दूसरी का भी नहीं आया है।
सबने जो है पैसा दिया।
सबने पैसा दिया है।
कानपुर देहात में पुलिस कस्टडी में हुई आरोपी की मौत का मामला अभी शांत भी नहीं पड़ा था कि अमेठी में पुलिस द्वारा युवक की पिटाई का वीडियो वायरल हो गया है। वायरल वीडियो से पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। वायरल वीडियो में थाने के अंदर पुलिस युवक की पिटाई करती हुई नजर आई। जामो थाना परिसर का ये वायरल वीडियो बताया जा रहा है। पूरे देश में कांग्रेस पार्टी की तरफ से भारत जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है। इसी क्रम में ललितपुर जनपद में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई, जिसमें प्रांतीय अध्यक्ष अनिल कुमार यादव और पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन आदित्य एवं सभी कांग्रेस कार्यकर्ता यात्रा में मौजूद रहे। इस दौरान मीडिया से रूबरू होते हुए पूर्व कैबिनेट मंत्री प्रदीप जैन आदित्य ने कहा कि लोगों में भाईचारा बढ़ाने के लिए राहुल गांधी ने सौ दिन पहले से यात्रा शुरू की थी। उन्होंने कहा कि वो गंगा जमुनी तहजीब, जिससे इस मुल्क को पूरी दुनिया में जाना जाता है, दुनिया में कट्टरवादी के नाम पर जो देश बने थे, चाहे वो नेपाल हो, पाकिस्तान हो, वहां त्राही त्राही है। खूबसूरत भारत पिछले कुछ सालों से लोग जाति, धर्म और जात के नाम पर बंटने लगे हैं। हमने देखा है कि रहीम श्री कृष्ण की उपासना में भजन लिखते हैं, मोहम्मद जावेद जो राम के लिए लिखते हैं, उन्होंने पूरी किताब लिखी। गंगा जमुना तहजीब को कायम करने के लिए उत्तर प्रदेश में छह यात्राएं निकाली। लोगों को विश्वास दिलाने के लिए कांग्रेस के लिए समर्पित है, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो, महंगाई का मुद्दा हो या फिर भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, हम उनके साथ हैं। इस सरकार ने पहले वादा किया था कि हम लोगों को रोजगार देंगे, लेकिन आज इस सरकार ने बेरोजगारों के लिए रोजगार देने की लॉलीपॉप पकड़ा दी है।
बताएं, पूरे देश में भारत जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है, क्या कहेंगे और क्या उद्देश्य है इसके?
देखिए, इस देश के अंदर जो नफरत का एक तूफान खड़ा किया जा रहा है और लगातार लोग, भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस के लोग इस देश में केवल दो ही मुद्दे इनके पास हैं, कौन क्या पहनेगा, कौन क्या खाएगा और कौन किस तरह इबादत करेगा। इसके अलावा देश के अंदर कोई मुद्दा नहीं है। ये लोग एक देश को बंटवारा चाहते हैं, लोगों के बीच में हिंदू मुस्लिम की एक खाई नफरत।
जी मंत्री जी बताएं कि आज भारत
पूरे देश के अंदर जो नफरत का माहौल था उसके खिलाफ राहुल जी ने आज सौ दिन पहले से यात्रा प्रारंभ की और इसका एकमात्र लक्ष्य है कि लोगों में भाईचारा बढ़े। वो गंगा जमनी तहजीब जिससे इस मुल्क को पूरी दुनिया में जाना जाता था, जो कट्टरवादी जाति के नाम पर देश बने थे, चाहे वो नेपाल हो चाहे पाकिस्तान हो, आज वहां पर त्राही त्राही है। और ऐसे में भारत की जो खूबसूरती थी वो पिछले कुछ सालों से उस पर ग्रहण लग गया था, लोग जात पात के नाम पर बंटने लगे थे। हमने भी देखा है कि ये ऐसा मुल्क है जिस मुल्क के अंदर जो रहीम है वो भगवान श्री कृष्ण की उपासना में भजन लिखते हैं, जो राम के लिए लिखते हैं, ऐसे मोहम्मद जावेद, उन्होंने पूरी किताब लिखी। तो ये जो गंगा जमनी तहजीब है उसको कायम कर।
फतेहपुर में बकाया बिजली बिल की वसूली को लेकर चलाए जा रहे विद्युत विभाग और विजिलेंस टीम के द्वारा किसानों को परेशान करते हुए बिजली कनेक्शन काटने सहित मुकदमे दर्ज करने का आरोप लगाते हुए भारतीय किसान यूनियन अराजनैतिक दल के महामंत्री के नेतृत्व में किसानों ने सदर तहसील के ऑफिस का घेराव कर जमकर नारेबाजी की। विद्युत विभाग और विजिलेंस टीम के द्वारा किसानों को परेशान किए जाने से नाराज भारतीय किसान यूनियन अराजनैतिक दल के महामंत्री पीतम सिंह के नेतृत्व में सदर तहसील पहुंचे सैकड़ों किसानों ने घेराव करते हुए धरना दिया, जहां किसानों की मांग रही कि बकाया बिजली बिल की वसूली को लेकर जबरन विजिलेंस टीम के द्वारा परेशान किया जा रहा है और उन पर अनावश्यक मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं, जो कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
ग्राम सभा के लोग परेशान हैं, अस्सी परसेंट।
हम्म कुछ आश्वासन मिला?
जो अभी तो आश्वासन मिला है कि हम निस्तारण करेंगे, अब देखिए समय आने पर निस्तारण होता है या नहीं होता है।
हाँ हाँ।
नहीं होता तो फिर हम लोग पंचायत करेंगे, एक बड़ी आंदोलन करेंगे, पंचायत करेंगे हम लोग।
अगर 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 निस्तारण नहीं हुआ तो क्या करेंगे आगे?
क्या नाम है आपका?
नरेंद्र यादव,
किस पद पर है?
सदर तहसील वरिष्ठ उपाध्यक्ष।
सी एन ऑफिस का घेराव किया, किसानों की क्या मांगे रही, क्या आश्वासन मिले,
आज हम एक्शन ऑफिस नहीं आए थे, हम विजिलेंस टीम की ऑफिस आए थे। हमारा मुद्दा सिर्फ इतना है कि ये लोग कहते हैं कि हम जुर्म खत्म करना चाहते हैं, एफ I R कर देते हैं किसानों के नाम पे, बिजली चोरी के नाम पे। अगर किसान बिजली चोरी करता है, आप जुर्म खत्म करना चाहते हैं तो आप उनको तुरंत कनेक्शन करवा दीजिए। एफ I R से जुर्म खत्म नहीं होता है, इससे जुर्म को बढ़ावा होता है। इसी बात को लेकर हम आए थे।
क्या कहा,
उन्होंने कहा है कि ठीक है, भविष्य में हम ध्यान रखेंगे और एफ I R कम करेंगे, जुर्म कम करवाएंगे। उन्होंने आश्वासन दिया, हम जा रहे हैं।
किसने आश्वासन दिया?
यहाँ के इंस्पेक्टर हैं वीरपाल सिंह, जो प्रभारी है विजिलेंस के, उन्हें हमारी बातचीत हुई है, उन्होंने हमसे आश्वासन दिया है कि ठीक है, आइंदा हम ख्याल रखेंगे, एफ I R कम करवाएंगे, ज़्यादा करवाएंगे।
जी, आपका नाम क्या पद है?
दीपक गुप्ता, तहसील अध्यक्ष भारतीय किसान राजनीतिक सदर
खराब हो गया, आधा कट गया।
सीएन ऑफिस का घेराव किया है किसानों ने।
असल में यहाँ विजिलेंस ऑफिस है और विजिलेंस वाले गांव में जाके बहुत लोगों को परेशान करते हैं, तो उसी में चौहान साहब के निर्देश से हम लोग यहाँ आए।
क्या क्या आश्वासन मिला, क्या निर्णय लिया?
आश्वासन ये मिला कि हम किसान को परेशान नहीं करेंगे। हमने भी कहा कि आप फैक्ट्रियों को चेक करिए जहाँ ज़्यादा उपकरण लगते हैं।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।